Hey everyone, welcome back to my channel. So चलो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस लास्ट चैप्टर में हमने ये देखा था कि हमारा जो यंगजिन था वो सीओ सिंह को डार्लिंग कह रहा था एंड तभी सीओ सिंह काफ़ी ज़्यादा ब्लश करने लगता है और उसकी तरफ हैरानी से देखने लगता है। दोनों ही ब्लश कर रहे थे, स्पेशली हमारा जो यंगजिन था वो शाई फील कर रहा था। जो सीओ सिंह था उसकी हार्ट बीट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है एंड फिर उसके बाद वो दोनों सिग्नल पे ही रुके होते हैं एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है वो स्माइल करते हुए हमारे यंगजिन के चीक्स को टच करता है और उसे क्लोज आने लगता है। हमारे सीओ सिंह को हमारे यंगजिन की नेक, उसकी चेस्ट विजिबल हो रही थी, जिसकी वजह से वो और ज़्यादा रुकना नहीं चाहता था। वो बस अभी यंगजिन को अपना बना लेना चाहता था। यंगजिन के लिप भी शो हो रहे थे। इस तरीके से ऐसा लग रहा था हमारा यंगजिन पूरी तरीके से सीड्यूस कर रहा हो हमारे सीओ सिंह को। सीओ सिंह कहता है किस मी एंड उसके बाद हमारा जो यंगजिन रहता है वो गल्प करता है एंड फिर वो आगे बढ़ने लगता है सीओ सिंह की तरफ उसे किस करने के लिए। वो दोनों आगे बढ़ते हैं एंड हमारा जो यंगजिन था उसे लाइटली किस करता है। वो दोनों उतने क्लोज उस डीप किस में नहीं गए थे, लेकिन सडनली हमारा जैसे ही यंगजिन पीछे हटने को होता है सीओ सिंह उसे ग्रैब करता है उसकी नेक से और वो दोनों एक दूसरे को डीप किस करने लगते हैं, एक दूसरे को टंग को ट्विस्ट एंड टर्न कर रहे थे एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है वो अपना कंट्रोल खोने लगता है। सीओ सिंह उसके पैंट्स में अपने हाथ को दे रहा था। यंगजिन कहता है प्रेजेंट सीओ ट्रैफिक लाइट एंड दोनों एक दूसरे को किस करना रोकते हैं, ब्रेक लेते हैं एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है कहता है ओके एंड इस तरीके से वो शो कर रहा था अपने इमोशन को, ऐसा लग रहा था वो फ्रस्ट्रेट हो चुका था। ऑब्वियस सी बात है वो उसका हस्बैंड है और वो उसे किस भी नहीं कर सकता जस्ट बिकॉज कि वो लोग सिग्नल पे खड़े हैं और वो लोग बाहर है। अदरवाइज आज तो हमारा सीओ सिंह यंगजिन को छोड़ने ही वाला नहीं था। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है वो इस तरीके से शो कर रहा था जिसे देखकर हमारा यंगजिन को बुरा लगता है और वो अपनी सीट बेल्ट को खोलता है। एंड तभी वहाँ सीओ सिंह कहता है यंगजिन तुम्हारी सीट बेल्ट। इससे आगे वो कुछ कह पाता। हमारे सीओ सिंह को देखता है कि यंगजिन अपनी नी पे आ रहा है और उसके उसके पैंट्स को टच कर रहा है, उसकी जिप को छूने जा रहा था और उसकी थाई को स्प्रेड कर देता है, उसके लेग्स के बीच में अपने हाथ को देने लगता है, उसकी जिप को अनजिप करता है एंड अब सक करने के लिए वो रेडी था। एंड तभी हमारा सीओ सिंह कहता है यंग जिन तुम, लेकिन यंग जिन तब तक स्टार्ट कर चुका था लिक करना। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह था वो अपने आप को बहुत ही मुश्किल से रोके हुए था क्योंकि वो अभी भी कुछ हरकत नहीं करना चाहता था।
कि वो हमारे यंगसिन को हर्ट कर दे। वो ब्रेक करता है, ब्रेक लेता है, क्योंकि वो लोग ऐसी जगह पर पहुंच चुके थे जहाँ पर एक सी साइड था, जहाँ पर पूरे तरीके से रेलिंग लगी हुई थी और वहाँ पर आसपास कोई भी नहीं था। तो वो लोग सेफ जगह पे थे जहाँ पर उनकी कार को तो कोई देख नहीं सकता था क्योंकि वहाँ पर लाइट नहीं आ रही थी। हमारा जो यंगजिन होता है वो फिर से सीड्यूस करना स्टार्ट करता है, वो कहता है डार्लिंग। एंड तभी सीओ सिंह तुरंत हमारे यंगजिन को उस सीट पर बैठाता है और उसको किस करना स्टार्ट कर देता है और यंगजिन की पैंट को खोल देता है और कहता है यंगजिन। एंड तभी वो आगे कहता है कि डॉक्टर ने कहा कि ये सब करना, हम दोनों का इंटीमेट होना सेफ रहेगा, राइट। एंड तभी ये बात सुनते ही हमारा जो यंगजिन होता है वो कहता है हाँ, बट ज़्यादा रफ नहीं करना। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है कहता है ओके, मैं ध्यान रखूँगा, मैं जेंटल रहूँगा, और उसके चेस्ट को निबल करने लगता है। हमारा जो यंगजिन होता है वो अब मुँह नहीं करने लगता है और कहता है कि I think हमें घर चलकर पहले खुद को वॉश कर लेना चाहिए। एंड then and उसके बाद हमारा जो सीओ सिंह होता है उसकी बात नहीं सुन रहा होता है, उसके पैंट्स को रिमूव करने लगता है और उसके बैक को टच करने लगता है। एंड फिर अचानक से वो सीट जो होती है उसमें एक बटन होता है, एक फंक्शन होता है, उसे पुल करता है, जिसकी वजह से वो सीट पूरी तरीके से एक बेड की तरीके से बन जाती है। लाइक अगर आप लोगों ने कभी सो गाइस आप लोगों ने ये फंक्शन शायद देखा होगा, कार में रहती है सीट, जो सिंगल सीट होती है। गाइस मुझे कार के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, तो जो लोग कार चलाते हैं, जिन लोगों ने यूज़ किया कार को, उन्हें पता होगा। कार के साइड में एक हैंडल कुछ होता है, उसे पुल करने से वो जो सीट बेल्ट रहती है पूरी तरीके से फ्लैट हो जाती है। तो इस टाइम हमारे सीओ सिंह ने उसका, उस सीट को फ्लैट कर दिया था, जिसकी वजह से वो दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे तरीके से इंटीमेट हो सकते थे। हमारा जो यंगजिन था वो मोनिंग कर रहा था, सीओ सिंह अपने फिंगर का यूज़ कर रहा था और कहता है कि तुम ओवरफ्लो हो रहे हो। एंड वो हंसते हुए कहता है कि क्या तुम्हें ये आइडिया था कि मैं तुम्हारे साथ इंटीमेट होने वाला हूँ, इसकी वजह से तुम इतना ज़्यादा टर्न ऑन हो गए हो, या फिर तुम कुछ और सोच रहे हो। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है उसकी ये सारी नॉटी बातें सुनकर यंगजिन कहता है हाँ मुझे आइडिया था। एंड दोनों एक दूसरे के साथ अपनी नाइट को, आई I mean mean, उस मोमेंट को एंजॉय करते हैं, क्योंकि हमारा जो सीओ सिंह था उसके साथ जेंटल था, लेकिन वो और भी ज़्यादा रफ हो सकता था, लेकिन अपना बेबी का भी तो ध्यान रखना था। दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो रहे थे कार में ही। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह रहता है वो उसके साथ इंटीमेट नहीं होता, आई I mean mean, वो उसकी बॉडी में एंटर नहीं करता है। एंड तभी हमारा जो यंगजिन रहता है कहता है कि वाई, एंड यंगजिन आगे कहता है why not, not that. And तभी हमारा जो सीओ सिंह रहता है वो कहता है then tell me.
हम्म? एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह रहता है और वो आगे कहता है कि बोलो ना, मैं सुनना चाहता हूँ। यंगजिन जो होता कहता है, तुम्हें पता है। एंड तभी ये बात सुनते ही यंगजिन की हमारा सीओ सिंह कहता है, नहीं, मुझे नहीं पता है। क्या तुम मुझे नहीं बताओगे? एंड तभी हमारा जो यंगजिन रहता है वो कहता है कि मुझे कुछ नहीं सुनना, बस मैं चाहता हूँ कि तुम तुम मेरी बॉडी में एंटर करो। एंड ये बात सुनते ही हमारा जो सीओ सिंह होता है कहता है कि पुट इन क्यों? एंड तभी हमारा जो यंगसिन होता है कहता है कि डार्लिंग प्लीज़ ना, मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ। अब वो उसे सीड्यूस कर रहा था उस पेट नेम को लेकर, डार्लिंग वर्ड लेकर। एंड हमारा सीओ सिंह पूरी तरीके से ब्लश करने लगता है, उसका फेस पूरी तरीके से रेड हो जाता है और वो हंसने लगता है। ऐसा लगता है कि वो अपने आप को कंट्रोल भी कर रहा था और कंट्रोल भी नहीं कर पा रहा था। एंड फाइनली वो अपने आप को उसकी बॉडी में एंटर करता है। एंड फिर से अगेन हमारा यंगजिन मूनिंग करने लगता है। एंड फिर उसके बाद हमारा सीओ सिंह उसके साथ इंटीमेट होता है उसी तरीके से जिस तरीके से हमारा यंगजिन चाहता था। अभी भी वो कार वहीं पर खड़ी थी क्योंकि वहाँ पर कोई नहीं था, अंधेरा था। एंड हमारा जो यंगजिन होता है वो कांच पर अपने हाथों को दे रहा था क्योंकि कांच जो है वो पूरी तरीके से फॉग से पूरी तरीके से ढक चुकी थी। तो जब भी हमारा यंगजिन हाथ दे रहा था उसके हाथों के निशान पड़ जा रहे थे, उसके फिंगर के निशान पड़ जा रहे थे उस मिरर पर, आई I mean mean, उस विंडो पर। सो गाइस बता दूं यहाँ पर बहुत सारे इंटीमेट सीन थे जिसको मुझे कट करना पड़ेगा चैनल की सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि ऑफ कोर्स बहुत कुछ मेरे लाइफ में चल रहा है, स्पेशली मेरे चैनल को लेकर। तो ये सारे सीन को मुझे कट करना पड़ेगा। एंड फिर उन दोनों को दिखाया जाता है जहाँ पर वो दोनों ही ब्लश कर रहे थे, लंबी लंबी साँसें ले रहे थे। हमारे यंगजिन का जो टमी था वो अब शो हो रहा था क्योंकि अब उसकी प्रेगनेंसी को फोर्थ मंथ हो चुके थे, फोर्थ एंड फाइव मंथ में भी हो चुके थे। एंड हमारा जो सीओ सिंह था वो केयरफुल था और उसके साथ केयरफुल तरीके से इंटीमेट हो रहा था। हमारा जो यंगजिन होता है अभी तक मोर्निंग कर रहा होता है, सीओ सिंह उसके लेग को अपने कंधे पर रख लेता है और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। हमारा जो यंगजिन था वो अभी भी अलग अलग आवाज़ें निकाल रहा था, अजीब अजीब सी। एंड वो अपने माउथ को कवर करने की कोशिश करता है ताकि उसकी जो आवाज़ है वो बाहर ना जाए। तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है उसे थोड़ी देर के लिए अलग होता है और कहता है कि हम लोगों ने अभी ख़त्म नहीं किया है, अभी हमें और भी आगे तक चलना है। एंड वो सीन वहीं पर कट हो जाता है। अब हमें एलिवेटर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर दोनों एलिवेटर में तो थे एंड उन लोग के क्लोथिंग जो क्लोथ थी वो पूरी तरीके से बिगड़ी हुई थी और आप लोगों को पता ही था क्योंकि दोनों अनड्रेस हुए थे, पूरी तरीके से नहीं बट हाफ अनड्रेस हुए थे lower I mean lower part की तरफ से। तो दोनों एक दूसरे को किस कर रहे थे और इतने ज़्यादा ईगर थे कि अभी एक दूसरे को खा जाएंगे ऐसा लग रहा था।
लेकिन हमारा जो सीओ सिंह था वो हमारे यंग सिंह को केयरफुली एलिवेटर से बाहर निकालता है। वो दोनों एक दूसरे के शू को बस ऐसे ही निकाल कर रफली यहाँ इधर उधर फेंक देते हैं, डोर क्लोज करते हैं, दोनों रूम में होते हैं। एंड अगेन वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट होने चाहते हैं। हमारा जो सीओ सिंह था उसने पूरी तरीके से अनड्रेस कर दिया था हमारे यंग सिंह को। हमारा सीओ सिंह जो होता है उसे किस कर रहा था। यंग सिंह कहता है वेट, पहले हमें चलकर शावर ले लेना चाहिए एंड उसके बाद हम लोग ये कर सकते हैं। हमारा जो सीओ सिंह होता है वो उसे शक कर रहा था, तभी वो उसी तरीके से उसकी तरफ देखने लगता है और कहता है कि तुम अभी भी इस चीज़ के लिए वरीड हो, हम्म, लेकिन किस बारे में? मुझे नहीं लगता कि अब हमें इस लेवल पे आने के बाद किसी भी चीज़ के बारे में वरी करने की ज़रूरत है। हम्म, एंड उसके पैंट्स को पूरी तरीके से रिमूव कर देता है, जिससे कि हमारा जो यंगजिन था पूरा ब्लश करने लगता है और शाई फील करने लगता है। तभी यंगजिन को इस तरीके से देखकर सीओ सिंह और ज़्यादा टीज़ करने लगता है और उसको शक करना स्टार्ट करता है। साथ ही साथ वो अपने शर्ट के बटन्स को ऐसे तोड़ रहा था, आई I mean वो खोल ही नहीं रहा था, अनबटन नहीं कर रहा था, वो ऐसे अपने शर्ट को फाड़ कर निकाल रहा था, जैसे लग रहा हो कि उस क्लोथ ने हमारे सीओ सिंह को जकड़ के रखा हो, पकड़ के रखा हो कि वो बस फाड़ देना चाहता हो। वो इतना भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता कि वो अपने शर्ट के बटन्स को अनबटन कर सके। वो उस शर्ट को वैसे ही फाड़ देता है एंड हमारा जो यंगजिन था वो उसको देख रहा था एंड ब्लश भी कर रहा था। सीओ सिंह उस ड्रेस को फेंक देता है। यंगजिन पूरी तरीके से नेकेड था एंड उसके लेग्स को स्प्रेड करके हमारा सीओ सिंह उसके साथ इंटीमेट होना स्टार्ट करता है और कहता है कि I think तुम पूरे रास्ते यही सब चीज़ें सोचते आ रहे थे, है ना? तो I think मुझे तुम्हें बेस्ट तरीके से ट्रीट करना चाहिए। ऐसे बताओ ना, क्या हम दोनों एक दूसरे को इस तरीके से बुला सकते हैं जैसे तुम कर रहे थे या फिर किसी और तरीके से? एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है उसकी बात सुनकर यंग सिंह कहता है क्यों, क्या हुआ? एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है उसे अपनी लैप में ले लेते हैं और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। तभी सीओ सिंह कहता है कि क्यों ना हम दोनों एक दूसरे को ऐसे ही बुलाए जैसा कि हम लोग करते आते हैं। एंड ये बात सुनते ही यंग सिंह कहता है कि आप क्या बात कर रहे हैं? एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है थोड़ा सा एंड तभी वो दोनों अगेन एक दूसरे को किस करने लगते हैं। हमारे यंग सिंह कुछ विस्पर करता है उसकी ईयर में एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह रहता है उसको देखने लगता है और कहता है यप या। एंड वो चीज़ हमें बताई नहीं जाती कि उसने क्या विस्पर किया था, बट तभी हमारा सीओ सिंह कहता है या मी टू। एंड दोनों स्माइल कर रहे होते हैं एक दूसरे को देखकर। अगेन दोनों एक दूसरे को किस करते हैं एंड उस वार्मथ को फील करते हैं। एंड अब हमें वो सीन वहीं पर कट दिखाया जाता है, हमें अब हॉल रूम दिखाया जाता है जहाँ पर हमारा जो सीओ सिंह था वो घर वापस आ जाता है। यंगजी जो होता है कहते हैं प्रेसिडेंट सीओ आज आप बहुत जल्दी वर्क से आ गए हैं। एंड तभी हमारा जो प्रेसिडेंट सीओ होता है वो थका हारा आता है और उसके हाथ में एनवलप होता है।
एंड वो अपनी नी पर बैठता है और कहता है ली यंगजीन। एंड तभी उसका डॉक्यूमेंट जो होता है ली यंगजीन वो निकालता है और उसको देने लगता है और वो एक आईडी कार्ड था। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि हमारा जो यंगजीन है उसका कोई आईडी कार्ड नहीं था। वो आई I mean mean, वो किस कंट्री का ओरिजिन है, सिटीज़न है, कुछ पता ही नहीं था। वो शंघाई का है या फिर कोरिया का है, कुछ नहीं पता था। उसके पास कोई आईडी नहीं थी, लीगल आईडी नहीं थी। वो तो हमेशा फेक आईडी बनाया करता था। तो वो इस दुनिया में पूरी तरीके से गुमनाम था। जब जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती वो उस चीज़ के लिए डॉक्यूमेंट बना लेता। और आपको पता ही है ना गाइस कि जब फर्स्ट टाइम मिला था हमारा यंगजीन तब उसने अपनी एज जो है वो दो साल बड़ी या फिर तीन साल बड़ी बताई थी, जो कि एक्चुअल में ऐसा नहीं था। हमारा जो यंगजीन था वो और भी ज़्यादा यंगर था, जो कि एक्चुअल एज उसकी थी। एंड हमारे सीओ सिंह ने ऑलरेडी ये चीज़ पता कर ली थी। एंड तभी वो हमारे यंगजिन को वो देता है और कहता है कि ये रहा तुम्हारा आइडेंटिफिकेशन कार्ड। एंड सीओ सिंह जब उसे उसके हाथ में देता है, हमारा यंगजिन जो होता है उसे देखने लगता है गौर से। और तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है कहता है कि ये रही कॉपी। एंड बेसिकली जो सारे डॉक्यूमेंट्स है वो सब कुछ मैंने रेडी करवा लिए, सब कुछ ठीक हो गया है एंड अब ये सब तुम्हारे हैं। एंड तभी हमारा जो यंगजिन होता है कहता है कि why this all of sudden, I mean मैं मैं ये आईडी कार्ड यूज़ कर सकता था, आई I mean जो मैंने बनाया था। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है कहता है एक्चुअली मैं ये तुम्हें ये सारी चीज़ें बहुत पहले ही देना चाहता था, बट बट मैं लेट हो गया। I mean I am really sorry. Actually मुझे उस पर्सन को वापस लाना पड़ा जो ऑलरेडी रिपोर्ट्स में काफ़ी साल पहले मर चुका है। सो गाइस आपको लोगों को पता ही है कि हमारे यंगसीन किस आइलैंड से था और जिस आइलैंड से था वहाँ के लोग उस आइलैंड को छोड़कर जा चुके थे, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। एंड डॉक्यूमेंट्स में एंड गवर्नमेंट के अकाउंट में हमारा यंगसिन तो काफ़ी साल पहले ही डेथ हो चुका था। तो उसको ये सारी प्रूफ का चीज़ करने में उसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया, इसलिए उसको ये आइडेंटिफिकेशन आईडी कार्ड लाने में भी टाइम लग गया। एंड यंगजिन उसे ही देखे जा रहा था। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह होता है वो कहता है I am sorry, इसको करने में सच में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। यंगजिन कहता है then and तभी सीओ सिंह कहता है हम्म। एंड उसके बाद हमारा जो यंगजिन होता है उस आईडी कार्ड को अपने हाथ में होल्ड करता है और कहता है क्या हम लोग अपनी मैरिज को अब रजिस्टर करा सकते हैं। एंड तभी जो सीओ सिंह होता है उसकी तरफ सरप्राइज होकर देखने लगता है और उसकी तरफ थोड़ी देर देखने के बाद दोनों एक दूसरे को प्यार से देखते हैं। तभी यंग तभी सीओ सिंह स्माइल करने लगता है। तभी यंगजिन कहता है कि आपको याद है जब मैंने अपना ड्राइविंग लाइसेंस दिखाया था, वो जो फेक था। एंड तभी हमारा जो सीओ सिंह कहता है हम्म एंड तभी हमारा यंगसिन आगे कहता है कि क्या आप उस बारे में क्यूरियस नहीं थे क्या? एंड उसके बाद हमें आगे कुछ चीज़ें बताई जाती हैं, जहाँ पर हमें ये बताया जाता है कि जब भी सन सन की क्वालिटी एंड उसे क्वालिफाइड किया जाएगा, हर टर्म में उसे मेज़र किया जाएगा। वहीं पर यंगजीन हमेशा मेरे साथ खड़ा रहेगा और मेरे हाथों को बहुत टाइटली ग्रैब किए रहेगा, उसकी ग्रिप मेरी होगी, वो मेरा होगा। इस अर्थ में बहुत ज़्यादा लोग हैं, लेकिन ये कंसीडर कर सकते हैं कि लाखों करोड़ों में कुछ लोग ऐसे लोग जन्म लेते हैं जिनका बर्थ रेट बहुत ज़्यादा कम होता है, जो कि एक या दो लोग होते हैं, लेकिन वो फिर भी सेम स्पीसीज़ की होते हैं। क्या वो फिर से दोबारा मिल पाएंगे? लेट उन्हें अकेले रहने देते हैं और लॉन्ग लाइफ जीने देते हैं एज ए लवर, और उनकी खुशियों को ऐसे ही सेलिब्रेट करते हैं और उम्मीद करते हैं वो लोग ऐसे ही खुश रहेंगे। ये it's not fairly light for the weight of the origin of new species. And यहीं पर ये स्टोरी का जो होता है वो एंड हो जाता है। एंड गाइज एक और चैप्टर है जिसमें हमें बेबी दिखाया जाएगा, जो कि मैं कल अपलोड करूंगी और वो काफ़ी ज़्यादा स्वीट होने वाला है। एंड उसके बाद ये जो स्टोरी है वो कंप्लीट हो जाएगी। सो गाइज़ मैं बता दूं कि ये जो हमारे यंगजिन एंड सीओ सिंह की जो स्टोरी है वो स्टोरी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। आप जो लास्ट चैप्टर है आप उसे स्पेशल चैप्टर के तौर पे भी ले सकते हैं, क्योंकि उसमें बेबी दिखाया गया है, उनका क्यूट और एक जो हैप्पी फैमिली होती है वो दिखाई गई है। सो I hope आप लोगों को कल का चैप्टर काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि कल ही मैं अपलोड करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने कहा था कि मैं जो लास्ट चैप्टर है उसे अलग ही रखना चाहती हूँ, उसे अकेले ही एक्सप्लेन करूँगी, सिंगल चैप्टर, ये दो चैप्टर के साथ नहीं एक्सप्लेन करूँगी, क्योंकि जो लास्ट चैप्टर होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा ख़ास होता है हर एक स्टोरी के लिए, क्योंकि उसमें हर एक चीज़ माइनर से माइनर डिटेल बताई जाती है और बताया जाता है कि ये स्टोरी कितनी ज़्यादा हटकर है और इस चीज़ को सेलिब्रेट कैसे करना चाहिए, हर एक चीज़ होती है। तो I wish guys कि आप लोगों ने इस स्टोरी को एंजॉय किया होगा और कल का चैप्टर भी एंजॉय करेंगे। तो कल मैं फिर से इस चैप्टर को अपडेट कर दूंगी और कल हमारे इस स्टोरी का लास्ट चैप्टर होगा। तो I hope guys आप सभी को ये स्टोरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata and bye bye, see you soon guys.